Friends, welcome back to my YouTube channel study and achieve. मैं आपको UP PGT PSYCHOLOGY के कॉन्सेप्ट क्लास के लिए फिर से लेकर आई हूँ दूसरा वीडियो। तो आप लोग जो है अगर इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो आप इसका पार्ट वन भी देख लीजिएगा, क्योंकि वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर मैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन कराती हूँ। तो आप जो है अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ उसे कर दीजिएगा आपके लिए, ताकि मैं ऐसे ही वीडियोस लेती आऊँ। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आर्टपोर्ट आलपोर्ट के अनुसार व्यक्तित्वशील गुण मुख्यतः तीन तरह के होते हैं। किस किस तरह के होते हैं? कार्डिनल शील गुण, केंद्रीय शील गुण तथा गौणशील गुण। ये तीन तरह के होते हैं। और कार्डिनल शील गुण का तात्पर्य वैसे शील गुण से होता है जो इतना प्रबल होता है कि उसे छिपाया ही नहीं जा सकता, और व्यक्ति के प्रत्येक व्यवहार की व्याख्या उन शील गुण के रूप में आसानी से की जा सकती है। जैसे जो महान व्यक्ति थे, जैसे महात्मा गांधी को <coughs> सॉरी महात्मा गांधी हैं, तो उनकी जो विशेषता थी या शील गुण थी वो क्या थी? कार्डिनल शील गुण थी। देखिए, कैटल ने अपने अध्ययन के आधार पर सोलह स्रोत शील गुणों को महत्वपूर्ण बतलाया है, जिसे मापने के लिए उन्होंने एक प्रश्नावली बनाया जिसे कैटल सोलह व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली की संज्ञा दी गई। मैक मैकफ्रे तथा कोस्टा ने व्यक्तित्व का अध्ययन मात्र पांच प्रमुख शील गुणों या आयामों द्वारा किया। इसे बड़े पंच भी या बिग फाइव भी कहा जाता है। इसे बड़ा इसलिए कहा जाता है क्योंकि प्रत्येक बीमा या आयाम के तहत कई विशिष्ट शील गुणों का एक से, सेट है। ये बड़े पांच कुल शील गुण इस तरह देखिए क्या कौन से हैं। पहला है स्नायु विकृति। स्नायु विकृति इस आयाम से समायोजन बनाम सांवेगिक अस्थिरता के रूप गुण का मूल्यांकन होता है। इसके द्वारा वैसे व्यक्ति की पहचान होती है जिसमें अवास्तविक विचारें, अत्यधिक चाहत, कुसमायोजी अनुक्रियाएं तथा मनोवैज्ञानिक रोगों के प्रति उन्मुखता रखने वाले होते हैं। बहिर्मुखता मुर हाँ, इस आयाम से अंतर्वैयक्तिक अंतःक्रिया की मात्रा तथा तीव्रता का अंदाज होता है। साथ ही साथ इससे व्यक्ति के क्रिया स्तर, उत्तेजन की आवश्यकता तथा खुश रहने की क्षमता आदि की भी अभिव्यक्ति होती है। एक होता है खुलापन। तीसरा, इस आयाम से तात्पर्य नए अनुभूतियों की प्रशंसा करने तथा नई चीज़ों के बारे में जानने तथा उनकी गहन समीक्षा करने की क्षमता में होता है। सहमतिजन्यता, इस आयाम से चिंतन, भाव एवं क्रियाओं में दया से लेकर प्रतिरोध के सात्यता पर व्यक्ति द्वारा दिखलाए गए अंतर्व्यक्तिक उन्मुखता की गुणवत्ता से होता है। कर्तव्य निष्ठता इस आयाम से तात्पर्य व्यक्ति द्वारा लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में दिखलाए गए अभिप्रेरण, संगठन एवं दृढ़ता की मात्रा में होता है। इन पाँच आयामों का मापन करने के लिए प्रश्नावली का भी निर्माण कोस्टा एंड कैफरे द्वारा किया गया। इस प्रश्नावली का नाम उन्होंने क्या दिया? एन ई ओ व्यक्तित्व आविष्कारिका संशोधित N E O P I R रखा गया। भारतीय सिद्धांत में व्यक्तित्व के स्वरूप को समझने के लिए गुण के संप्रदाय को विकसित किया गया। इसमें तीन तरह के गुणों की चर्चा की गई, एक सत्व, एक तमस और तथा और रजस। जिस व्यक्ति में सत्व गुण की प्रधानता होती है वह प्रखर बुद्धि वाला होता है, उसकी दृष्टि में स्पष्टता होती है, उसकी इच्छा एवं संवेग नियंत्रित होते हैं, वह लालच एवं लालता लालसा से मुक्त होता है, वह स्वभाव में शांत एवं मृदु होता है, सद्भावना एवं वास्तविकता का ज्ञान उसमें प्रधान होता है। अब तमस अज्ञान एवं अंधकार का प्रतीक है, जो ज्ञान का अवरोधक होता है। इसमें गुण की प्रधानता वाले व्यक्तित्व में कंफ्यूजन तथा डिल्यूजन भी होता है। ऐसे व्यक्तियों का ध्यान में विचलन अधिक होता है, समझ में कमी होती है, निष्क्रियता रहती है। यह सत्य गुणों की क्रियाओं का विरोध करता है। सत्य की गुण, गुणों को का विरोध कौन करता है? तमस करता है। ठीक है, रजस गुण से प्रभावित व्यक्ति अपनी इच्छाओं के प्रति लिप्तता अधिक दिखलाता है, उसमें व्याकुलता अधिक होती है, वह लालची व लोभी होता है, वह संवेग एवं आवेगों से गिरफ्त होता है। अपनी इन विशेषताओं के कारण उसकी उपलब्धि स्तर प्रायः नीची रहती है तथा सफलता उसे अक्सर प्राप्त नहीं हो पाती है। मनोविश्लेषण उपागम साइकोएनालिटिक अप्रोच का प्रतिपादन सिगमंड फ्रायड द्वारा किया गया था। तो आ सकता है कि मनोविश्लेषण उपागम का प्रतिपादन किसने किया था? तो सिगमंड फ्रायड ने किया था। मनोविश्लेषिक उपागम में संरचनात्मक प्रयत्नों के दो सेट को अति महत्वपूर्ण बतलाया गया है। पहला संबंध चेतन स्तर, चेतन के स्तर का है, जिसमें चेतन के कितने स्तर बताए गए हैं? तीन बताए गए हैं। कौन कौन से? कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस, मतलब चेतन, अर्धचेतन तथा अचेतन। और दूसरा संप्रदाय का संबंध व्यक्तियों के कार्यों की अभिव्यक्ति में है, जो मूलतः क्या है? इड, ईगो, सुपर ईगो, मतलब उपाहम, अहम तथा पराहम। चेतन स्तर का संबंध उन सभी विचारों या अनुभूतियों एवं संवेदनाओं से होता है जो वर्तमान में चलती रहती हैं, वो अवगत रहती हैं। ठीक है, अर्धचेतन में वैसे विचार एवं अनुभूति संचित होती है जिसको वर्तमान में तो नहीं होती, लेकिन अगर आप याद करें तो वो आपको अवेलेबल हो जाती है, आपको याद हो जाती है, तो वो क्या हो गया? सबकॉन्शियस।
और एक होता है अनकॉन्शियस। ये इस उपागम के अनुसार वैसी अनुभूतियाँ या विचार सम्मिलित होते हैं जिसे व्यक्ति अवगत नहीं होता। वो ऐसी इच्छाओं का या जो है जिसे आप यूज़ नहीं कर सकते तो उसे आप क्या कर देते हैं, दमित कर देते हैं और वो आपके अनकॉन्शियस में चला जाता है, लेकिन वो ख़त्म नहीं होता है, बस वो दमित हो जाता है। इस अचेतन मन के सबूत के रूप में स्वप्न का अर्थ दिन प्रतिदिन की मनोविकृतियाँ आदि को रखा जाता है। मतलब कभी-कभी आप सब स्वप्न देखते हैं तो कहते हैं ना, जो आपके अनकॉन्शियस माइंड में होता है वही आपको दिखता है। 1920 में लगभग फ्रायड ने उपाहम, अहम तथा परहम का संप्रदाय का प्रतिपादन किया था। अब देखिए इड, ईगो और सुपर ईगो क्या होता है। इड, इड का वो अर्थ है कि मान लीजिए कि आपके पास कोई चीज़ है जिसका आपको कोई उसका यूज़ नहीं है, लेकिन अगर दूसरा कोई आपसे मांगने आएगा तो आप उसे देंगे नहीं, भले उसे बर्बाद कर देंगे, ख़राब हो जाएगा। मान लीजिए कि बहुत ज़्यादा खाना बचा हुआ है आपके पास, बहुत ज़्यादा बचा हुआ है, लेकिन आप खा नहीं पाएंगे उतना, लेकिन आप किसी भूखे को देंगे भी नहीं। भले मेरा सड़ जाए, ख़राब हो जाए, मैं फेंक दूँ, लेकिन मैं दूसरे को क्यों दूँ। वो ऐसे जो आपके बिहेवियर होंगे वो किसमें आएंगे, इड में आएंगे, मतलब उपाहम में आएंगे। और एक होता है ईगो, मीन्स आप उसको डायरेक्टली मना नहीं करेंगे। कोई सामान देना है, जैसे मान लीजिए कि किसी को आपकी गाड़ी चाहिए, तो आप डायरेक्टली मना करके नहीं कहेंगे, तो आप ऐसे कहेंगे, या तो आप कहेंगे कि अरे तुमको ले जाना था लेकिन मेरी गाड़ी ख़राब है, या मेरी गाड़ी में ये प्रॉब्लम है, या तो ये कहेंगे मुझे सामान लेने जाना है, मैं पहले लेकर आ जाऊँ फिर तुम ले लेना। मतलब पहले अपने बारे में सोचना, बाद में दूसरों के बारे में सोचना। तो वो क्या हो जाएगा, आपका अहम हो जाएगा, मतलब ईगो। और एक होता है सुपर ईगो, इसको दैवीय व्यवहार भी कहते हैं। सुपर ईगो में क्या होता है कि आपको मतलब किस, किसी ने आपसे हेल्प मांगी या किसी ने आपसे कुछ कहा, कुछ मांगा, आपने अपने बारे में ना सोचते हुए उसे पहले वो दे दिया कि तुम ले जाओ, मैं बाद में कर लूँगा। तो ये क्या हो गया, सुपर ईगो हो गया। लेकिन आजकल ये बिहेवियर जो है वो बहुत ही कम पाया जाता है। बेसिकली तो आजकल ईगो वाला पाया जाता है कि लोग पहले अपने बारे में सोचते हैं, बाद में दूसरे के बारे में सोचते हैं। लेकिन ये सुपर ईगो जो है वो बहुत ही रेयर केस में पाया जाता है।
अब देखते हैं। मूल प्रवृत्ति से फ्रायड का तात्पर्य वैसे जन्मजात शारीरिक उत्तेजना से होता है जिसके द्वारा व्यक्ति के सभी तरह के व्यवहार निर्धारित किए जाते हैं। सभी मूल प्रवृत्तियों में चार तत्व होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है स्रोत, दूसरा उद्देश्य, वस्तु तथा बल। मूल प्रवृत्ति का स्रोत एक शारीरिक अवस्था या आवश्यकता उत्तेजन में कम करता है। वस्तु से तात्पर्य वातावरण में किसी एक वस्तु या व्यक्ति या किसी व्यक्ति के शरीर के भीतर कई कोई ऐसी चीज़ होती है जो मूल प्रवृत्ति के लिए संतुष्टि प्रदान करती है। बल से तात्पर्य उस ऊर्जा या बल या दबाव से होता है जिसका उपयोग मूल प्रवृत्ति की तुष्टि के लिए किया जाता है। फ्रायड के अनुसार मूल प्रवृत्ति दो तरह की होती है। कौन कौन सी होती है? जीवन मूल प्रवृत्ति और मृत्यु मूल प्रवृत्ति। फ्रायड के अनुसार जीवन मूल प्रवृत्ति का सबसे महत्वपूर्ण प्रकार यौन मूल प्रवृत्ति होता है। यौन मूल प्रवृत्ति के ऊर्जा बल को लिबिडो तथा फ्रायड के जीवन मूल प्रवृत्ति को इरोस भी कहा जाता है। मृत्यु मूल प्रवृत्ति को जिसे थेनाटोस भी कहते हैं, द्वारा सभी तरह के ध्वंसात्मक कार्यों तथा आक्रामककारी व्यवहारों का निर्धारण होता है। फ्रायड ने चिंता के तीन प्रकार बतलाए हैं। कौन कौन से? वास्तविक चिंता, तंत्रिका तापी चिंता तथा नैतिक चिंता। फ्रायड ने व्यक्तित्व विकास की व्याख्या बच्चों के जन्म के समय ही मौजूद लैंगिक ऊर्जा के रूप में किया, जो विभिन्न मनोलैंगिक अवस्थाओं से विकसित होता है। इसे मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत भी कहा गया है। इसके द्वारा मनोलैंगिक विकास निम्नांकित पाँच अवस्थाओं से होकर गुजरते हैं। कौन कौन से? मुखावस्था मतलब ओरल स्टेज, गुदावस्था मतलब एनल स्टेज, लिंग प्रधान अवस्था मतलब फैलिक स्टेज, अव्यक्त अवस्था मतलब लिटेंसी स्टेज तथा जिनेन्द्रिय या अवस्था मतलब जेनिटल स्टेज। अब मुखावस्था में क्या क्या आएगा? मतलब ओरल स्टेज में मनोलैंगिक अवस्था की पहली अवस्था है जो जन्म से लेकर करीब करीब एक साल की उम्र तक का होता है और इस अवस्था में कामुकता क्षेत्र मुख द्वारा होता है। बच्चे मुख द्वारा अपनी सभी क्रियाओं में आनंद उठाते हैं और इस अवस्था में, इस अवस्था से संबद्ध वयस्क अवस्था में दो तरह के व्यक्तित्व होता है। क्या होता है? मुख्यवर्ती निष्क्रिय व्यक्तित्व और अनुवर्ती आक्रामक व्यक्तित्व। अब आ जाइए गुदावस्था में। गुदावस्था क्या है? दो से तीन साल की आयु के बीच होता है। इस अवस्था में कामुकता क्षेत्र मुख से हटकर शरीर के गुदा क्षेत्र में आ जाता है। इस अवस्था में दो तरह के व्यक्तित्व विकसित होता है, एक गुदा आक्रामक व्यक्तित्व और गुदा धारणात्मक व्यक्तित्व।
फिर है लिंग प्रधान अवस्था। इस जीवन के चौथे से पाँचवें साल के दौरान की अवस्था है। इस अवस्था में कामुक क्षेत्र जननेंद्रिय होते हैं। फ्रायड का दावा था कि इस अवस्था में प्रत्येक लड़का में मातृ मनोग्रंथि, जिसे लड़के, लड़का अपने माँ से स्नेह करता है तथा जैसे मान लीजिए कि आप लोगों ने सुना होगा कि पुत्र का अपनी माँ से ज़्यादा स्नेह और प्यार लगाव होता है और पुत्री का जो है, जो लड़की होती है, वो अपने पिता से ज़्यादा लगाव रखती है। वो इसी ग्रंथि के द्वारा होता है। और ये लॉजिकल है, ये हर जगह पाया जाएगा। ऐसा नहीं कि नहीं नहीं, आप जेंडर बायस कर रही जेंडर बायस नहीं है। ये सत्य है कि जो लड़की है वो अपने पिता की ओर उसका झुकाव ज़्यादा होता है और लड़का है तो वो उसकी माँ की ओर ज़्यादा झुकाव होता है। ये किस किस वजह से होता है? ये ग्रंथियों की वजह से होता है। अव्यक्तावस्था लेटेंसी स्टेज यह छः से सात साल की उम्र में प्रारंभ होकर लगभग बारह साल की आयु तक होती है। इस अवस्था में बच्चा कोई नया कामुकता क्षेत्र विकसित नहीं करता, साथ ही साथ उनकी लैंगिक इच्छाएँ भी सुसुप्त रहती हैं। और वो विभिन्न खेल कूद चित्रकारी, शिक्षा, ये सब में ज़्यादा ध्यान देते हैं। फिर क्या है? जननेंद्रिय अवस्था। मनोलैंगिक विकास की यह अंतिम अवस्था है। यह तेरह वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर निरंतर चलती रहती है। इस अवस्था में किशोरावस्था तथा प्रौढ़ावस्था दोनों ही सम्मिलित हैं। किशोरावस्था में व्यक्तियों में समलिंग कामुकता की प्रवृत्ति सार्वजनिक रूप से होती है और फिर वयस्कावस्था में इसके जगह पर विषय लिंग कामुकता विकसित होती है। देखिए, मैं अभी आपको एक फ़ोटो दिखा दूँगी, उसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, वो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और आगे की वीडियो जो है वो मैं नेक्स्ट डे लेकर आऊँगी, तो आप लोग हम मेरे वीडियो को वॉच करते रहिए और उसको प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब भी करते रहिए।